सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल सुनिपट 24 को सबसे पहले लेतेस्ट खबरे देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए सुनिपत के बाबा तरान रोड़ पर उस समय संसरी फैल गई जब अग्यात हमला वरों ने दो दोस्तों पर हमला कर दिया इस हमले में एक दोस्त क्रिशन की मौके पर ही मोत हो गई तो रिंकू गंभी रूप से घायर हो गया वारदात की सूचना मिले के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की गैंता से जांच में जुट गई मिली जानकारी के अनुसार सोनीपत के गांधी चोग पर इस्थित पैट्रोल पंप के परदोशन जाच के अंदर पर काम करने वाला कृषन अपने दोस्त रिंकू के साथ घर जा रहा था तो देर रात अग्यात हमला वरों ने दोनों पर हमला कर दिया जिसमें दोनों गंभी रूप से खायल हो गए जिसके बाद दोनों को अस्पताल में ले जाया गया जहां पर कृशन ने इलाज के दोरान दम थोड़ दिया तो रिंकू जिल्दगी और मौत के बीच जंग लड़ता रहा हाला कि वारदात की सूचना मिले के बाद सोनीपत कराइन ब्रांच की टीम भी इस पूरे मामले को सुलजाने में जुट गई लेकि अभी तक अग्यात हमलावरों की पैचान नहीं हो पाई सोनीपत 24 के लिए रमेश कमार की रेपोर्ट अभी तब कोई पता नहीं चला हुआ है कहांपे क्या वाथ आपका भाई आदर्शनेगर में तुन्दा सर्विस के किसी पोलिशन काम करता है किसमें पोलिशन परदुशन जांच के लिए अच्छा का पे सिटी लेंड फिलिंग इस्टेशन पे करता था वो काम गांधी पतानी पर जहां प्यक्तिया वहां काफी बाहर फून है रूम के बाहर पड़े हुए दो जगा लोड़े इट भी तूट रहा है पर किसी से वार क्या यह हमको पतानी यह रात को कंट्रोल रूम से टेलीफोन आया था कि दो वेक ती लड़ाई जगड़ा होकर दाखिल हस्प पुलिस पहुंची है तो मौक्य को पर वार्षान वगरा कोई मिले नहीं थी जो सुबह मरतक के परिवार वाले आजिन मिले हैं जिन्होंने के दर्काद देके फैर्दर्ज करवाई है मरतक का नाम किर्षना था और घायल जो रिंकू नाम का लड़का है जो आदरसंगर में ह रहते हैं और आज उनका पोस्ट माड़म कराकिब बोड़ी को वार्षान के अवाले कर दिया गया है और आरोपियान की गिरफतारी का बर्षक परितन की जा रहे हैं जिनको जल्द से जल्द गिरफतार करके पेस अदालत की जाएंगे सर कुछ कारण पता लगा है अभी तप्तिह जारी है जिनको जल्द से जल्द गिरफतार किया दाएगा और खुलासा जल्द से जल्द किया दाएगा